हलो और वेलकम स्टुडेंट्स टू मन्यू का ग्यान और आज हम लोग देखने वाले हैं दस्नेक ट्राइंग काफी इंट्रस्टिंग चैप्टर है इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले यह बताना चाहता हूं मैं कि क्लास 9 की दोनों बुक्स अपलोड हो चुकी हैं उनक हम लिए इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इस चैप्टर के अंदर कैसे हम लोग यह समझने वाले हैं कि जो स्नेक्स हैं वो हमेशा ही हमारे लिए हामफुल नहीं होते तो यहां पर क्या होता है है यहां पर जो स्नेक है उसके पिछे कोई छडी लेकर भाग रहा है या फिर उसके पिछे कोई छड़ी लेके घूम रहा है तो वो उस छड़ी को देखकर अपने आपको बचाने की कोशिश करता है और जब वो इधर उधर भाग रहा है तो जो उसकी बॉड़ी है उससे इतनी ब्यूटिफुल टाइप की शेप्स बन रही है वो जैसे तैसे करकर उससे बच कर पानी के अंदर चले जाता है और पानी के अंदर वो सरकने लगता है ग्लाइड करने लग चाता है तो यहाँ पर यह वताये गया है तो यहाँ पर यह बताये गया है हमें कि आथर यह बोलना चाह रहे है कि इतना छोटा सा स्नेक ग्रीन कलर का चोकि हामलेस है जो चुपा हुआ था अपने अप आराम से सैंड के अंदर जब तक उसे मतलब चेस करने की कोशिश नहीं करी किसे ने पकड़ने की कोशिश नहीं करी अरे उसे जाने दो Oh Let Him Go उसको जाने दो और उसको un observed मतलब उसको observe करो जाने दो Slim reads के अंदर reads क्या चीज होती है देखो reads होती है घास जो बड़ी बड़ी खास उगी होई होती है पानी के अंदर तो author ये बताना चाहरे है कि उसको उनके बीच में जाकर छुपने दो तो यहाँ पर आपको story के अंदर यही बताए गया एक green snake की story बताई गई है जिसके पीछे कोई stick लेके जा रहा है और author उसको समझाने की कोशिश कर रहे है वो person जाकर क्या करता है उसको मारने की कोशिश करता है snake को लेकिन snake क्या करता है पानी के अंदर चले जाता है और घास के अंदर चिप जाता है तो यहाँ पर यही बताए गया आपको आपको यह बॉम अच्छे से समझ में आ गई हो और make sure to like subscribe and share to support my videos and to support my channel क्योंकि उससे बहुत जादा मिरको motivation मिलती है and make sure to comment as well so thanks for watching see you in the next video